यार म्यूचुअल फंड में पैसे लगा दिए, स्टॉक्स में भी लगा दिए, या स्टॉक्स में भी लगा दिए, इतना सब इन्वेस्टमेंट करने के बाद रिटर्न इतने कम क्यों है, मेरा पैसा कहां जा रहा है समझ में नहीं आ रहा है। नमस्कार दोस्तों, welcome back to new video. दोस्तों आज इस वीडियो हम जानते हैं INDmoney Trading App के ब्रोकरेज चार्जेस के बारे में और समझेंगे कि हम अपना पैसा कैसे बचा सकते हैं, क्या ये ऐप आपके लिए सही है। आप मेरी वीडियो देखें या किसी और की, मेरी बस यही कोशिश रहती है, मैं सिर्फ यही चाहता हूं कि आपका नुकसान ना हो, आपका पैसा बचे। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि कोई पेड वीडियो नहीं है, ना ही कोई स्पॉन्सर वीडियो है, ना ही मैं INDmoney Trading App को या कंपनी को डीफ्रेम कर रहा हूं, ना मेरा कोई ऐसा इंटेंशन है। सबसे पहले बात करते हैं, जब भी आप किसी ब्रोकर के यहाँ अपना डीमैट अकाउंट जो ओपन करते हैं, वहां पर आपसे अकाउंट ओपनिंग चार्जेस लिए जाते हैं। INDmoney में आपसे इस अकाउंट ओपनिंग चार्जेस के नाम पे कुछ भी नहीं लिया जाता। अकाउंट ओपनिंग यहाँ पर एकदम फ्री रहने वाली है। इसके बाद बात आती है कि जब आप अकाउंट ओपन कर लेते हैं तो आपसे एएमसी चार्जेस लिए जाते हैं अलग अलग ब्रोकरों से, यानी जो एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस हैं वो आपसे लिए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर अच्छी बात यह है कि INDmoney app के अंदर आपसे एएमसी चार्जेस भी नहीं लिए जाते, ये भी आपका फ्री रहता है। इसके बाद जानते हैं कि जो दूसरे ब्रोकरेज चार्जेस हैं वो यहाँ पर क्या रहते हैं। अगर आप जो है इक्विटी में ट्रेड करते हैं तो आपको यहाँ पर बीस रुपए या जीरो पॉइंट जीरो पांच परसेंट ब्रोकरेज चार्जेस देना पड़ेगा पर successful order. Future and option यानी एफ एंड ओ में ट्रेड करते हो या फ्यूचर इक्विटी में या ऑप्शन इक्विटी में ट्रेड करते हो, उस केस में आपको यहां पर बीस रुपए ब्रोकरेज चार्जेस पर एग्जीक्यूटिव ऑर्डर देने होंगे। डीपी चार्जेस फॉर इंट्राडे आपको यहां पर जीरो देने पड़ेंगे, चाहे आप बाय करो या सेल करो। डिलीवरी में बाइंग में आपको यहां पर जीरो चार्जेस देना होगा, लेकिन जब आप डिलीवरी में सेलिंग करोगे उस दौरान आपको यहां पर साढ़े तेरह रुपए प्लस जीएसटी जो है पर स्टॉक और ईटीएफ देना होगा, पर डे ये आपको देना पड़ेगा। रिगार्डलेस ऑफ जो क्वांटिटी सोल्ड करोगे आप उसके ऊपर ये डिपेंड करता है। अगर आपका सेम आईएसएन है तो उसमें कोई भी इशू रहने वाला नहीं है। मॉडिफिकेशन इन सीएमएल चार्जेस आपको यहाँ पर बीस रुपए पर रिक्वेस्ट देना होगा और जो फिजिकल स्टेटमेंट है, कोरियर चार्जेस है उसके लिए आपको यहाँ पर तीन सौ रुपए पर रिक्वेस्ट देने होंगे। और यहाँ पर इसके साथ जो दूसरे चार्जेस हैं जैसे कि आपका off market transfer from the demat account charges including the depository transaction charges आपको यहाँ पर दस रुपए पर ट्रांजैक्शन देना होगा। अगर आप जो है नेट बैंकिंग से फंड ट्रांसफर करते हैं, क्योंकि आप एक डीमैट अकाउंट ओपन करोगे तो उसमें पैसा तो ऐड करोगे, उस केस में जब आप ये पैसा ऐड करोगे नेट बैंकिंग के थ्रू तो आपको यहाँ पर दस रुपए चार्ज देने पड़ेंगे पर डिपॉजिट पे। यूपीआई फंड ट्रांसफर जो है आपके बिल्कुल फ्री रहने वाले, कोई भी चार्जेस ऐसे नहीं लगने वाले हैं। ऑटो स्केयर ऑफ चार्जेस आपको यहाँ पर पचास रुपए पर पोजीशन देने होंगे।
याद रखें ये जो है आपके केवल जो फोर ओपन इंट्राडे पोजीशन होते हैं उस केस में ही देने होते हैं। इसके बाद अगर इन केस आपको कभी भी कॉल एंड ट्रेड जो है सर्विस की रिक्वायरमेंट पड़ती है उस केस में यहाँ पर आपको जो चार्ज देने पड़ेंगे पाँच सौ रुपये पर ऑर्डर देने पड़ेंगे। ये सच में बहुत महंगा है, बहुत ज़्यादा ये चार्जेस है। इस सर्विस को लेने से पहले सौ बार आपको सोचना पड़ेगा। INDmoney में आपको जो है यूएस स्टॉक्स का भी ऑप्शन मिलता है। अब जानते हैं यहाँ क्या चार्ज आपसे लिए जाते हैं, मतलब यूएस स्टॉक्स में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो क्या क्या चार्जेस, ब्रोकरेज चार्जेस आपसे लिए जाते हैं। अकाउंट ओपनिंग फीस हो गया, अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस हो गया, प्रोफाइल वेरिफिकेशन हो गया, S I Ps in US stocks हो गया, ई टी एफ्स हो गया, ट्रैकिंग चार्जेस हो गया। ये सारे जितने भी चार्जेस मैंने आपको बताए ये सारे यहाँ पर जीरो रहते हैं। यूएस स्टॉक्स विड्रॉल चार्जेस यहाँ पर जीरो हैं, लेकिन अगर आप ये जब विड्रॉल करते हैं फेडरल सेविंग अकाउंट के साथ तभी ये जीरो है। अदरवाइज इसके सिवाय आप कोई और बैंक यूज करते हैं, इसके सिवाय कोई दूसरे जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उसको यूज करते हो तो आपको यहाँ पर मनी विड्रॉल चार्जेस जो है पाँच डॉलर एक साइड देने होंगे। यूएस स्टॉक्स ब्रोकर चार्जेस यहाँ पर आपको देने पड़ेंगे जीरो पॉइंट एक पाँच परसेंट ये आपको यहाँ पर देने पड़ेंगे। और INDmoney प्लेटफॉर्म फी आपसे जो है जीरो पॉइंट सात पाँच परसेंट लिया जाता है आपके डिपॉजिट अमाउंट के ऊपर। टैक्सेशन के बारे में आपको बताना चाहूंगा कि 24 मंथ से कम टाइम के लिए जब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, जिसको बोलते हैं short term capital gain tax, वहां पर आपको देना होगा, जो होगा आपका income tax slab rate plus surcharge and cess. और अगर आप 24 मंथ से ज्यादा अगर आप जो है लॉन्ग टर्म जो कैपिटल गेन करते हैं वहां पर आपको 20% टैक्स देना होगा। दोस्तों यहाँ पर आप जो है टीसीएस के बारे में जरूर जानना चाहेंगे। दोस्तों आपको यहाँ पर 7 लाख रुपए से ऊपर 20% टीसीएस देना होगा, लेकिन इसको आप जो है टैक्स क्रेडिट क्लेम कर सकते हैं जब आप अपना आईटीआर फाइल करेंगे। अब जो डिविडेंड का क्या फंडा है, तो डिविडेंड टैक्सेस यहाँ पर आपसे लिए जाते हैं, जो भी आपका सोर्स अमाउंट होगा उसके ऊपर जो 25% के रेट के हिसाब से लिए जाते हैं, लेकिन आप इसको जो टैक्स क्रेडिट क्लेम कर सकते हैं जब आप अपना आईटीआर फाइल करेंगे। INDmoney में आप जो म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इस सेगमेंट में आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाते हैं। INDmoney में आप जो फिक्स डिपॉजिट यानी एफडी में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं और इसके लिए कोई भी चार्जेस आपसे नहीं लिए जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप जो है फेडरल बैंक के साथ मिलकर जो है यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, एफडी में बजाज फाइनेंस के साथ मिलकर कर सकते हैं, श्रीराम फाइनेंस के साथ कर सकते हैं। और दोस्तों अब जो है आपको INDmoney में एनपीएस का ऑप्शन भी मिलता है, जहां यूजर रजिस्ट्रेशन चार्जेज आपके दो सौ रुपए प्लस जीएसटी आपसे लिए जाते हैं। वन टाइम चार्जेज ये होते हैं। इसके बाद जो कंट्रीब्यूशन प्रोसेसिंग चार्जेज है वो आपसे 0.25% या तीस रुपए लिए जाते हैं। जो भी हायर होगा वो आपसे यहाँ पर लिया जाएगा। ये लेकिन कैप्ट है आपका पच्चीस हजार के नीचे प्लस जो जीएसटी उस पर लगेगा। और इसके बाद दोस्तों बात करते हैं non financial transaction processing charges की, तो आपको यहाँ पर उसके लिए तीस रुपए प्लस जीएसटी जो है देना होगा ऑन एज ट्रांजैक्शन। और दोस्तों यहाँ पर एनएसडीएल भी आपसे एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस लेता है जो है आपके sixty nine rupees plus GST. साल में आपको ये चार्जेस एक बार ही पे करने पड़ते हैं। ये चार्जेस आपसे इसलिए लिए जाते हैं कि central record keeping agency appoint की जाती है पीएफआरडीए के द्वारा for managing your NPS account. दोस्तों सभी चार्जेस के साथ आपको यहाँ पर जो भी गवर्नमेंट के चार्जेस हैं, एप्लीकेबल जीएसटी है, सेबी के चार्जेस हैं, स्टैम्प ड्यूटी चार्जेस हैं, जितने भी जो गवर्नमेंट के चार्जेस हैं वो आपको इनके साथ जो है पे करने पड़ते हैं। इन्वेस्टमेंट फायदेमंद हो सकता है लेकिन हिडन चार्जेस आपके प्रॉफिट को कम कर देते हैं। इसलिए जब भी आप कहीं पर ब्रोकर चूज करें, डीमैट अकाउंट ओपन करें तो आपको अच्छे से रिसर्च करना चाहिए, अपने नीड के हिसाब से अपना डीमैट अकाउंट जो है ओपन करना चाहिए। अगर आप जो है INDmoney यूज करते हैं तो कमेंट में जरूर बताइएगा आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा है, लोगों की इससे हेल्प हो जाएगी, आपको ये ऐप कैसा लगता है। और हमेशा की तरह वीडियो को लाइक जरूर कर देना, वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए। और दोस्तों यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि पेटीएम ने क्या लूट मचा रखी है, अगर ये जानना चाहते हो तो ये वीडियो देख लेना।